सभी को मेरा नमस्कार। आज फ्रेंड्स मैं आपके लिए एक और नया वीडियो लेके आई हूँ कश्मीरी स्टाइल में साग मटन, यानी कि पालक और मटन को मिक्स करके हमने बनाया है। ये रेसिपी बहुत आसानी से बन जाती है। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो की तरफ़ बढ़ते हैं। इसके लिए हमने आधा किलो मटन के पीसेस ले लिए हैं। मैंने यहाँ पे रान के पीसेस लिए हैं आधा किलो और साथ में सौ ग्राम दही लिया है, जिसमें थोड़ा सा हींग, ये दही फेंटा हुआ है और थोड़ा सा नमक डालना है, लगभग आधा टीस्पून, और उसको मिक्स कर लेना है। अब हमें कढ़ाई में सबसे पहले मटन को भूनना है। उसके लिए हमने सरसों का तेल लिया और जो मोटे पीसेस हैं उनको सेंटर में रखा है इस तरह से और बाकी पीसेस को साइड में अरेंज कर लिया। ध्यान रखिए जो बोन वाले पीसेस हैं उनको सेंटर में रखिएगा ताकि वो अच्छे से भुन जाएँ। और इसके बाद मीडियम आंच पे सबसे पहले मटन के पीसेस को कसुन देना है। कसुन देने का मटन मतलब ये है फ्रेंड्स कि उनको जब तक वो पानी ना छोड़ दे मटन के पीसेस तब तक उनको मीडियम आंच पे पकाना है। ये देखिए कसुन देने के बाद नीचे वाला पोर्शन का कलर और ये ऊपर वाला पोर्शन जिसमें कसुन नहीं लगा है उसका, तो उसको पलट के अच्छे से कसुन दे दी, दे दीजिए। जब मटन के पीसेस का कलर बदल जाए उसके बाद हम उसमें डालेंगे अपना हींग और नमक वाला दही। ये देखिए हमारा फेंटा हुआ हींग नमक वाला दही डालना है। अब इसको दही के साथ ही मीडियम से लो टू मीडियम आंच पे ही भूनना है, तांबगश नहीं लगाना है। ये देखिए लगभग 10 मिनट बाद दही ने और मटन ने सॉरी अपना पानी जो है वो छोड़ दिया है। ये देखिए कितना पतला हो गया है। अब अब इसको ऐसे ही पकाना है 15-20 मिनट तक, या जब तक कि पूरा दही का ये, ये देखिए पानी पूरा पच गया, जो मटन का पानी था वो पूरा पच गया है। अब इसको भूनने का प्रोसेस चालू होगा। आँच को आपको लो टू मीडियम ही रखना है और इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के भूनना है मटन को। जब तक मटन भूनता है उस बीच हम अपने पालक ले लेते हैं। लगभग 100 ग्राम ही हमने पालक लिया, उसको धो के काट के रेडी कर लिया है। मटन भुनता जा रहा है तो साथ में हम उसमें अब मसाले डालेंगे। जब वो मटन भुन जाए उसके बाद मसालों में सिंपल से मसाले डाले हैं। धनिया पाउडर डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। लाल मिर्च पाउडर डाला है, वो भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कितना कम या कितना तीखा आप खाना पसंद करते हैं, और साथ में अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिए। इसके बाद आपको इनको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने टाइम ध्यान रखिएगा मसाले जले नहीं, तो थोड़ा सा बीच में पानी का छींटा दे सकते हैं आप। मैंने भी यहाँ पे थोड़ा सा मिक्स करने के बाद पानी का छींटा दिया था। ये देखिए इससे क्या मसाले जो है मटन में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। और उसके बाद हम इसको कुकर में ट्रांसफ़र करेंगे फ्रेंड्स गलाने के लिए। एक चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी कि जितने भी कश्मीरी पंडित्स होते हैं वो ही एक ऐसी कम्युनिटी है, कश्मीरी पंडित ही ऐसी कम्युनिटी है जो मटन के साथ सब्जियाँ, तरह तरह की सब्जियाँ खानी पसंद करती हैं।
तो ये देखिए हमने अपना पालक इसमें डाल लिया है, जितना भी था धो के अच्छे से काट के। आप साबुत भी डाल सकते हैं पालक के पत्ते, पर मैंने काट लिया, वो आपकी अपनी चॉइस है। उसके बाद उसको चार पाँच सीटी होने तक या जब तक आपका मटन गल जाए तब तक आप पकाइए उसको। और आखिर में जब वो गल के रेडी हो जाए तो आखिर में ऊपर से गरम मसाला, मैंने यहाँ पे घर का पिसा गरम मसाला डाला है, आप बाज़ार का भी डाल सकते हैं। ये देखिए हमारा मटन कितना सॉफ्ट हो गया है, एकदम दबाने से हाथ से दब के दब रहा है अच्छे से, दबाने से टूट रहा है, सॉरी। ये देखिए कितना नरम हो गया है। रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।